सब्सक्राइब कीजिए Savvy Share Academy को और प्रेस कीजिए bell icon for more updates.
दोस्तों, आज का अनमोल वचन ये है कि जैसे जैसे बाजार चढ़ता है, बढ़ता है, निवेशकों का विश्वास बढ़ता है। इसी तरह से जब भी बाजार में गिरावट आती है तो निवेशकों को शेयरों को खरीदने के लिए भी समान विश्वास होना चाहिए। ये मेरा आज का अनमोल वचन है दोस्तों। सो, वही बात जैसे as the market goes up investors gain confidence, similarly whenever the market goes down investors should have the same confidence to buy the shares. ये पॉइंट ये है दोस्तों, इसका वास्तविक मूल या अंडरस्टैंडिंग क्या है या क्या होना चाहिए, इसके बारे में आपको विशेष बात करना चाहूँगा। देखिए दोस्तों, ये तो वास्तविकता है कि जैसे जैसे हमने देखा है इन्वेस्टर्स का प्रवेश ज़्यादा कब हुआ है, जब जब मार्केट में प्रगति हुआ है, बाजार बढ़ता गया है। दिनों दिन सेंसेक्स निफ्टी अगर बढ़ता जाए तो जो कभी भी स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं करते वो भी इसमें आ जाते हैं। और होता यही है कि धीरे धीरे वो इस तरह से उनका पॉजिटिव पॉइंट बढ़ जाता है कि विश्वास कैसे बढ़ता है कि भाई चलो आज जिसने पचास हज़ार इन्वेस्ट किया इन्वेस्टर्स ने, कल उसका मार्केट वैल्यू साठ हज़ार हो गया, सत्तर हज़ार हुआ, तो वो बाद में और भी एक लाख इन्वेस्ट कर देते हैं। और धीरे धीरे जब मार्केट और ज़्यादा रूप में बढ़ता है तो इन्वेस्टर्स और कॉन्फिडेंस के साथ पैसा उसमें और ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं। तो इस तरह से लोगों का नॉर्मली रिटेल इन्वेस्टर का ज़्यादा प्रवेश इस तरह से होता है। लेकिन फिर क्या होता है, जब मार्केट क्रैश होता है, बैडली नीचे आ जाता है, तो जो विश्वास कायम था जिस स्टॉक में, जो इन्वेस्टर्स ने पचास हज़ार इन्वेस्ट किए या लाख रुपया इन्वेस्ट किए या बाद में चढ़ते हुए मार्केट में और इन्वेस्ट किए, वही इन्वेस्टर घबरा कर नेगेटिव होकर उसमें लॉस करके बेचकर निकल जाते हैं। और यही सबसे सबसे बड़ी गलती इन्वेस्टर्स का यही होता है दोस्तों। तो पॉइंट ये है हमारा इस अनमोल वचन का कि जैसे हम मनोबल, आत्मविश्वास बढ़ते हुए मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, वैसे ही बात और विषय हमारा गिरते हुए मार्केट में होना चाहिए दोस्तों। अब आप बोलेंगे सर इसको ज़रा और सरल रूप में आप बता सकते हैं या समझा सकते हैं, तो बिल्कुल समझा रहा, इस बात को एकदम और सरल रूप में बताने जा रहा हूँ दोस्तों। जैसे कि आपने, आपका बजट है मान लो एक लाख रुपया इन्वेस्ट करने का, आपने चढ़ते हुए मार्केट में, चढ़ते हुए मार्केट में बीस हज़ार पच्चीस हज़ार इन्वेस्ट कर दिया, मार्केट और बढ़ गया तो आपने और अगला पच्चीस हज़ार इन्वेस्ट कर दिया, तो बस वहीं पर आपको थोड़ा रुक जाना चाहिए, क्योंकि आपने, आपका बजट एक लाख का है और पच्चीस हज़ार आपने चढ़ते हुए मार्केट में इन्वेस्ट कर दिया और चढ़ते हुए मार्केट में इन्वेस्ट कर दिया। तो असली में ऐसे मार्केट में तो वास्तविकता ये है दोस्तों कि ऐसे मार्केट में बड़ा रकम नहीं इन्वेस्ट करना चाहिए, एक लिमिटेड रेंज में।
तो वही मैंने बात कहा कि पचास हज़ार आपने इन्वेस्ट कर दिया, वहाँ पर रुक जाइए। अब अब मार्केट मान लो अचानक गिरना शुरू कर दिया है तो वहाँ पर आपको अगला पचास हज़ार कब इन्वेस्ट करना चाहिए? जब वो गिरते हुए मार्केट में वही शेयर कम भाव में अब मिल रहा है ना आपको। जैसे आपने शुरू में तो बढ़ते हुए मार्केट में ले लिया, लेकिन अब वही शेयर जब नीचे के रूप में मिला है तो वहाँ पर आपको खरीद लेना चाहिए। मैं क्वालिटी स्टॉक की बात कर रहा हूँ दोस्तों, जो क्वालिटी स्टॉक को आपने इन्वेस्ट किया और बढ़ गया। वास्तव में तो जनरल मार्केट का नियम तो यही कहता है, जब बेरिश मार्केट ज़्यादा हो तो उस समय आप कॉन्फिडेंटली तब ज़्यादा इन्वेस्ट करना चाहिए। लेकिन होता क्या है जनरल रूप में कि जब मार्केट गिरना शुरू कर देता है, आप वहाँ लॉस में बेचना शुरू कर देते हैं। नहीं, ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। हमारा जो मनोबल, आत्मविश्वास और जो पॉजिटिव एटीट्यूड था, कब? जब हम पैसा इन्वेस्ट किए शेयर मार्केट में या पर्टिकुलर स्टॉक में, हाँ, तो उस समय वही बात और वही स्टॉक अगर हमें कम भाव में दिख रहा है, नीचे आ रहा है, तो वहाँ पर आपको छोटा सा एवरेजिंग, जिसको हम एवरेजिंग करते हैं, और एवरेज कैसे करना चाहिए स्टॉक मार्केट में दोस्तों, मैंने इसका वीडियो भी अलग बना के रखा हुआ है, आप अगर सर्च करेंगे तो वो भी आपको मिल जाएगा, तो वो भी बात आपको मिल जाएगा। ये बात मैं आपको बोलना चाहूँगा कि, कि एवरेजिंग कैसे मार्केट में किया जाता है, इसके बारे में भी मैंने अलग से वीडियो बनाया है, वो चाहे तो आप देख सकते हैं। फिलहाल इस अनमोल वचन का सरल शब्दों में यही है कि जब आपको, जैसे मैंने बताया कि आपने पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपया शुरू में इन्वेस्ट किए और बाद में अगर मार्केट में गिरावट आता है तो जो आपका बैलेंस पचास हज़ार है उसमें से आप दस दस हज़ार, बीस बीस हज़ार या तीस तीस हज़ार एक एक पॉइंट पे आप इन्वेस्ट करिए और फिर वहाँ पर अपने बजट के अंदर वहाँ शांत हो जाइए। बस तब इस तरह से अगर आप पेशेंस रख के इन्वेस्ट करेंगे तो उसमें आप सफल रहेंगे और आपका मनोबल और विश्वास सदैव कायम रहेगा। तो मेरा कहने का पॉइंट यही था, यह अनमोल वचन का अर्थ यही है कि जैसे आपका मनोबल, आत्मविश्वास और जिस तरह से आपका कॉन्फिडेंस शुरू में रहता है, वही बात गिरते हुए मार्केट में भी आपका कॉन्फिडेंस सेम रहना चाहिए। अगर ऐसा रहता है तभी आप अगला एवरेज कर सक कर सकते हैं या पैसा थोड़ा बहुत इन्वेस्ट कर सकते हैं। बस कहने का तात्पर्य यही है। और बस दोस्तों यही कहना था। मैं मानता हूँ मेरी बात को आपने सरल रूप में समझ लिया होगा। बस वैसे ही, हाँ, ये बात अलग है दोस्तों कि जैसे हम कहते हैं ना कि हमें भी ऐसा स्टॉक में, ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए, या आप बोलेंगे सर कौन सा क्वालिटी स्टॉक है, या वो क्वालिटी स्टॉक बताइए, वो क्वालिटी स्टॉक बताइए जिसमें हम बखूबी इन्वेस्ट कर सकें या हमारा पैसा गिरते हुए मार्केट में भी वो पॉजिटिव दिखाए। तो हाँ दोस्तों, तो उसके लिए हमारे पास प्लेटिनम स्टॉक है जिसमें हमने थर्टी परसेंट डिस्काउंट ऑफर भी किया है इस दौरान।
तो मैं आपको ये कह सकता हूँ कि उसमें आप कॉन्फिडेंटली पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं और वो ऐसा स्टॉक होता है दोस्तों जो गिरते हुए मार्केट में भी स्टेबल और स्ट्रांग रहते हैं। और उससे संबंधित आपको जो भी जानकारी चाहिए दोस्तों, आप व्हाट्सएप में मैसेज कीजिए, आपको सारी जानकारी प्राप्त हो जाएगी। चलिए फिर मिलते हैं, फिर मिलते हैं।